चाहे वो मोदी हो, चाहे सोनिया गांधी हो, चाहे कोई भी हो, उनको पता है कि उत्तर प्रदेश में जाओ, उत्तर प्रदेश में यदि बहुजन मूवमेंट खड़ा हो गया तो पूरे देश पे हम राज कर लेंगे। और हमने भी प्रतिज्ञा की है कि मध्य प्रदेश से लेकर उत्तर प्रदेश में हम तुमको घुसने नहीं देंगे। आज हमारे साथ ऐसे ऐसे युवा, ये देखो प्रधान है, दिखाओ वो कैमरा के, ये प्रधान है। आने वाले समय में एक और ये भी प्रधान है, ये सबके सब बहुजन मूवमेंट के लिए काम कर रहे हैं।
इस देश के अंदर बाबा साहब की जो विचारधारा है वो हमारी bsp पार्टी में है। कांशी राम जी ने जो पार्टी बनाई है, जो हाथी का निशान चुनाव चिन्ह हमें दे कर गए हैं, वही एक हमारा चुनाव चिन्ह है। बाकी ये सब फर्जी लोग हैं, ये समाज को भटकाने का काम करते हैं और बाबा साहब की तस्वीर लेकर खाली समाज को भटकाने बरगलाने का काम करते हैं। इसलिए हमारा, हम कहीं भी रहें मगर हमारा जो चुनाव चिन्ह होना चाहिए वो हाथी के अलावा और कोई भी नहीं होना चाहिए।
आप किसी बसपा के पद पे तो नहीं है, पहले ये बताइए।
नहीं, हम किसी के पद पर नहीं।
आप समझिए कि बसपा के कोई पद पे नहीं है, नीला पटका डालकर घूम रहे हैं और बसपा का समर्थन कर रहे हैं, किसी भी पदाधिकारी के समर्थन नहीं करते, लेकिन bsp के लिए लगातार निरंतर समर्थन कर रहे हैं। क्यों ऐसा लगता है कि आज की जरूरत है बहन जी फिर दोबारा आनी चाहिए?
क्योंकि बहन जी एक तो सबसे पहले तो आरक्षण पर जो घातक का हमला कर रखा है bsp इन्होंने भाजपा वालों ने, तो बहन जी हमारे उसको सुरक्षित रखना चाहती है। क्योंकि बहन जी की यदि सरकार नहीं होने की तो शायद संविधान में कहीं ना कहीं घातक हमला होगा। उत्तर प्रदेश में बहन जी सरकार बनाएंगी और हमारा लक्ष्य ही है बहन जी के साथ में तन मन धन से जो हर वक्त बहन जी के साथ रहने के लिए और बहन जी की सरकार बनवा कर रुकेंगे।
वरना और कोई दलितों में ऐसी पार्टी ही नहीं बनी कि इंटरनेशनल लेवल पे वो पहुंच सके।
नमस्कार, मेरा नाम है सुरेंद्र सिंह और आप देख रहे हैं SM NEWS. आज हम लोग बिजनौर के अंदर हैं और बिजनौर के अंदर ऐसा चमत्कार हुआ है कि बहुजन समाज के जितने संगठन थे एक मंच पे नजर आ गए हैं, जबकि एक मंच पे आते नहीं हैं। क्यों आए हैं एक मंच पे? और मैं आपको बता दूं, एमपी से लाखन सिंह बौद्ध भी यहाँ पे मौजूद हैं और तमाम संगठन भी हैं। पहले तो मैं आपको संगठन से परिचय करा दूं और ये सारे संगठन bsp के समर्थन में आ गए हैं। क्यों आए हैं 2024 के अहम चुनावों को लेते हुए, हम लोग इनसे जानेंगे। बिजनौर से ये रिपोर्ट है। लाखन जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत है। आप कौन सा संगठन चलाते हैं? सम्यक समाज संघ जो एस थ्री है, प्रॉपर उसका नाम बताएं।
सम्यक समाज संघ जो संघ है जो पूरे देश के अंदर है और इसका मुख्य उद्देश्य है बहुजन समाज पार्टी की सरकार बनाने के लिए पोलिंग स्तर पर काम करना।
जी, और भी साथी हैं हमारे। सर, क्या आप भी कोई ऑर्गेनाइजेशन चलाते हैं, संगठन चलाते हैं जिसमें हजारों लोग जुड़े हुए हैं, वो उसका नाम बताइए।
हमारे संगठन का नाम बहुजन पैंथर ऑफ इंडिया राजनीतिक संगठन है और हम बहुजन जो पार्टी है हमारी उसके लिए हम काम कर रहे हैं और तन मन धन से बहुजन समाज के लिए काम करेंगे, बहुजन पार्टी के लिए और बहन मायावती को प्रधानमंत्री बनाने का लक्ष्य हमारा।
जी। जी, और भी साथी हैं, रोनी भाई हैं हमारे साथ। रोनी भाई, कौन सा संगठन का नाम है आपका, वो भी बताइए।
भैया, मेरा नाम रोनी है।
जी।
हम बहुजन पैंथर ऑफ इंडिया से सारे जो लड़के बैठे हैं बिजनौर में, हम उसी संगठन से बिलोंग करते हैं और हम अपनी टीम का पूरा जो उद्देश्य है हमारा यही है कि बिजनौर में हमारी दो जो लोकसभा की सीट हैं वो बहन जी की जीतते हैं और बहन जी जीतने के बाद हमारी लोकसभा में सदस्यों की सीट बढ़े और हमारा जो सपना है बहन जी को पीएम बनाने का वो कहीं ना कहीं साकार हो।
जी। जी। जी, मैं आप सबको बता दूं कि सम्यक समाज संघ जो लगातार एस थ्री है वो बहन जी के लिए काम करेगा, ये उसने निर्णय लिया है और तमाम जीवन बहन जी के लिए ही लगातार कार्य करते रहते हैं। पूरा कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक दौरा करते हैं। लाखन सिंह बहुत बहन जी के बहुत नज़दीकी भी माने जाते हैं। तमाम बड़े पदाधिकारी भी इनके सानिध्य में वर्क करते हैं। जो भी दिशा निर्देश होते हैं, जिस तरीके के दिशा निर्देश होते हैं, लाखन सिंह बौद्ध वहाँ पर जाके उस काम को अंजाम भी देते हैं। लाखन जी, क्या ज़रूरत पड़ी जो एमपी से लेकर आज आप उत्तर प्रदेश की बिजनौर धरती पर आए हैं?
क्योंकि संघ का मतलब होता है पूरे जितने भी बहुजन विचारधारा के संघ हैं उनको एक मंच पर लाना और एक मंच और एक विचारधारा में जोड़ना।
जी।
तो विचारधारा हमारी केवल बहुजन समाज पार्टी है, इसलिए हमारे युवा कहीं भटक ना जाएं। इसलिए हम सारे, अब हम वो जो मनुवादी लोग कहते हैं, जो कई संगठन बन के बोलते हैं हमको तो बसपा के लोग बुलाते ही नहीं हैं, इसलिए अब हमने एक अभियान चलाया है और पूरे संगठन को साथ में लेकर उनको बसपा के लिए काम करने के लिए आह्वान किया है। हमारे रोनी भाई हमसे जुड़े, हमने इनको बोला कि बसपा के लिए काम करेंगे तो हम आपसे मिलेंगे। ये बोले हम बसपा के लिए ही काम करेंगे, लाइफ टाइम काम करेंगे। इसलिए इनके नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में जितने भी सामाजिक संगठन चल रहे हैं सबको एक मंच पर लाएंगे और आने वाले समय में इस देश में बहुजन समाज पार्टी की सरकार बनने वाली है। जो रिजल्ट आएगा जून में, बिना बसपा की सरकार नहीं बनेगी। और क्योंकि उद्देश्य है, यदि जो सामाजिक संगठन बसपा के साथ नहीं आ सकते, समझ लेना वो बीजेपी कांग्रेस के दलाल हैं, वो उनके इशारे पर चलते हैं। मानवा साहब कांशीराम साहब ने बोला है सामाजिक संगठन के इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य है कि जो काम हमारे बहुजन समाज पार्टी के पदाधिकारी गांव में जाकर नहीं कर पाते हैं वो सामाजिक संगठन करते हैं और करते हैं। और जो संगठन अपनी मंचों से बसपा का नाम नहीं लेते हैं, समझ लो वो संगठन कहीं ना कहीं किसी भी ना किसी अंदर से अंदर से चौरे में वो बीजेपी कांग्रेस के लिए काम करते हैं।
जी।
हमने अभियान चलाया पूरे देश के अंदर कि जब तक हम पूरे देश में सामाजिक संगठनों की विचारधारा पता नहीं कर लेंगे और जो सामाजिक संगठन बसपा की बात नहीं करता है उसका समाज से बोलेंगे, उसका बहिष्कार करवाएंगे। क्योंकि आने वाले समय में इस देश के अंदर यदि संविधान को बचाना है तो बसपा की सरकार बनाना पड़ेगी। और जो सामाजिक संगठन आज एस थ्री उसी प्रकार काम कर रहा है जिस प्रकार इस देश के अंदर मनुवादी संगठन आरएसएस है, वो सारे ब्राह्मणवादी संगठनों को साथ में लेकर चलता है, मनुवादी संगठनों को साथ में लेकर चलता है। उसी प्रकार संघ एस थ्री कोई संगठन नहीं है। ये एक विचारधारा के तहत बुद्ध विहार पर स्कूल चालू करना, इन सभी लोगों को साथ में लेकर बसपा की पोलिंग बूथ कंप्लीट करना और जो सामाजिक संगठन काम करना चाहते हैं उनको जो सम्मान है, जो अधिकार है उनको मिलना चाहिए, उनको दिलाने के लिए संघर्ष करना, यही उद्देश्य है।
लाखन सिंह बौद्ध पूरे देश के अंदर दौरा करते हैं। अगर आप भी लाखन सिंह बौद्ध के और बौद्ध के सानिध्य में जुड़कर कार्य करना चाहते हैं और bsp को मजबूत कर सकते हैं तो आप जुड़ सकते हैं। रोनी भाई के बारे में मैं बता दूं आपको, रोनी भाई जो है वह लगातार ये बता रहे थे कि समाजवादी पार्टी का लगातार ऑफर है, दबाव है और कई लाखों रुपए उनको देने के लिए तैयार हैं, क्योंकि एक बड़ा संगठन चलाते हैं और हजारों की तादाद में युवा उनके साथ नजर आते हैं। उनके एक इशारे पर बिजनौर जिला जो है वो नीला नीला हो जाता है। क्यों आपको लगा कि जो आप पैसे ले लूं या समाज के लिए दलाली कर दूं ना करूं, क्यों ऐसा लगा कि मैं बसपा के लिए ही काम करूं? क्या कहना चाहेंगे रोनी भाई?
भैया, हम पहले से ही जो है अपने बाबा साहब की विचारधारा से जुड़े हुए हैं और हमें लगता है इस देश के अंदर बाबा साहब की जो विचारधारा है वो हमारी bsp पार्टी में है।
जी।
कांशी राम जी ने जो पार्टी बनाई है, जो हाथी का निशान चुनाव चिन्ह हमें दे कर गए हैं, वही एक हमारा चुनाव चिन्ह है। बाकी ये सब फर्जी लोग हैं, ये समाज को भटकाने का काम करते हैं और बाबा साहब की तस्वीर लेकर खाली समाज को भटकाने बरगलाने का काम करते हैं। इसलिए हमारा, हम कहीं भी रहें मगर हमारा जो चुनाव चिन्ह होना चाहिए वो हाथी के अलावा और कोई भी नहीं होना चाहिए।
तमाम देश के दुनिया के लोग आपको देख रहे हैं, आप भी युवा साथी हैं, तमाम एट्रोसिटियों में जाते हैं, किसी भी गरीब के ऊपर एट्रोसिटी होती है आप लोग सबसे पहले बिजनौर के अंदर नजर आते हैं। तो क्यों ऐसा लग रहा है कि आपको बसपा ही एक मजबूत पार्टी है? आप किसी बसपा के पद पे तो नहीं है, पहले ये बताइए।
नहीं, हम किसी के पद पर नहीं।
आप समझिए कि बसपा के कोई पद पे नहीं है, नीला पटका डालकर घूम रहे हैं और बसपा का समर्थन कर रहे हैं, किसी भी पदाधिकारी के समर्थन नहीं करते, लेकिन bsp के लिए लगातार निरंतर समर्थन कर रहे हैं। क्यों आपको लगता है कि सारे युवाओं के, देश के युवाओं को bsp के सानिध्य में अकेले काम करना चाहिए?
क्योंकि जो हमारे बड़े हैं उन्होंने उसकी मेहनत देखी है, जो हमारी मायावती बहन जी है उसकी मेहनत देखी है।
जी। जी।
अभी ऐसा है कि जो हमारी राष्ट्रीय पार्टी है वो bsp है, तो हम उसी को सपोर्ट करना चाहिए वरना और कोई दलितों में ऐसी पार्टी ही नहीं बनी कि इंटरनेशनल लेवल पे वो पहुंच सके।
जी। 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 बहुजन समाज पार्टी मतलब बहुजन समाज बहुजनों के हित की बात करती है। चार बार शासनकाल आपने देखा, अगर ब-, कोई भी एट्रोसिटी नहीं हुई है, कोई भी ऐसा कार्य नहीं हुआ है, लॉ एंड ऑर्डर बहुत ज-, ज़बरदस्त होता है। बीजेपी वाले भी दबी जबान में यही कहते हैं, समाजवादी पार्टी के लोग भी यही कहते हैं कि अगर शासन था तो बहन जी का था। क्यों ऐसा लगता है कि आज की ज़रूरत है बहन जी फिर दोबारा आनी चाहिए?
क्योंकि बहन जी एक तो सबसे पहले तो आरक्षण पर जो घातक का हमला कर रखा है इन bsp इन्होंने भाजपा वालों ने, तो बहन जी हमारे उसको सुरक्षित रखना चाहती है, क्योंकि बहन जी की यदि सरकार नहीं होने की तो शायद संविधान में कहीं ना कहीं घातक हमला होगा और बीजेपी यही चाहती है।
जी। जी।
इसीलिए उन्होंने एक यहाँ बिजनौर में जो चाल चल रही bsp को भड़काने के, बीजे bsp के वोट तोड़ने के लिए वो भीम आर्मी का एक संगठन चल रहा, आज़ाद समाज पार्टी, उसे उतार दिया या मैदान में नगीना लोकसभा से, जबकि यहाँ विधानसभा नगीना लोकसभा में एससी वोट जो हो वो दो जगह फंडा जा रहा। हम उत्तर प्रदेश में
क्या लग रहा है उत्तर प्रदेश के अंदर बहन जी जो है इस वक्त सरकार बनाती हुई दिख रही हैं?
उत्तर प्रदेश में बहन जी सरकार बनाएंगी और हमारा लक्ष्य ही है बहन जी के साथ में तन मन धन से जो हर वक्त बहन जी के साथ रहने के लिए और बहन जी की सरकार बनवा कर रुकेंगे, ये हमारा लक्ष्य है।
जी। जी। आप देखिए बहन जी का जो लक्ष्य, बहन जी के लक्ष्य के लिए आज तमाम जो देश की जनता है वह खड़ी होती हुई नजर आ रही है। लोग कहते हैं कि बहन जी ज़मीनों पे नज़र नहीं आ रही है, लेकिन बहन जी ज़मीन पे आने की ज़रूरत नहीं है। क्या कहना चाहेंगे लाखन जी के बहन जी ज़मीन पे नहीं आ रही, ऐसे लोग बोलते हैं?
उन लोगों को तो पता होना चाहिए कितने लोग सड़क पे हैं।
जी।
हमको देख लो, हम सड़क पे भी चल रहे हैं।
जी। जी।
और क्या मोदी सड़क पे आया?
जी।
क्या मोहन भागवत कभी सड़क पे आया?
जी।
क्योंकि ये सड़क पे आकर
बहुजन समाज के सारे लोग यही बोलते हैं बहन जी सड़क पे नहीं आती हैं।
बहुजन समाज की शेरनी बहन कुमारी मायावती जी हैं और संविधान को मानने वाले हम लोग हैं, उनके डायरेक्शन में हम लोग काम कर रहे हैं।
जी। जी। जी।
सड़क पे आकर हम संविधान के खिलाफ काम नहीं कर सकते। हमारा जो काम है, हमारी पार्टी एक कैडराइज पार्टी है, हम पोलिंग बूथ पर काम करते हैं और किसी भी प्रशासन की इतनी औकात नहीं है किसी प्रशासन की कि हमारी बात को ना माने।
जी। क्या कहना, क्या कहना चाहेंगे आज जो कहते हैं कि प्रधानमंत्री का रास्ता उत्तर प्रदेश होके जाता है, अस्सी सीटों पे चुनाव हो रहे हैं, बहन जी ने ताबड़तोड़ बहुत सारे उम्मीदवारों को उतार दिया है, तो क्या लगता है कि कितनी सीटों पर अपने आप को विजयी देखते हैं आप लोग?
सड़क की ज़रूरत नहीं है। यही उत्तर प्रदेश है जहाँ पर कहते थे नेहरू गांधी, नेहरू से लेकर पूरे कांग्रेस को रास्ता उत्तर प्रदेश से जाता है, जिसको अंत समय आता है वो उत्तर प्रदेश में जरूर आता है।
जी। जी। जी।
अब मोदी का अंत समय आ चुका है, इसलिए रास्ता वो यहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर भगवान बुद्ध की कर्म भूमि है।
जी। जी। जी।
अल-, अलग प-, बा-, बिहार हो गया तो क्या हुआ, यहाँ पर अब, अ, कपिल वस्तु से लेकर यहाँ तक उत्तर प्रदेश तक आए, अ, पूरे भगवान बुद्ध की कर्म भूमि है। और यहाँ पर मानवर साहब कांशीराम साहब ने काम किया है, मानवर बहन जी हमारी यहाँ की चार चार बार की मुख्यमंत्री रही हैं।
जी। जी।
यही कारण है क्योंकि पूरे देश का मनुवादी राजनेता, चाहे वो मोदी हो, चाहे सोनिया गांधी हो, चाहे कोई भी हो, उनको पता है कि उत्तर प्रदेश में जाओ, उत्तर प्रदेश में यदि बहुजन मूवमेंट खड़ा हो गया तो पूरे देश पे हम राज कर लेंगे।
जी। जी।
और हमने भी प्रतिज्ञा की है कि मध्य प्रदेश से लेकर उत्तर प्रदेश में हम तुमको घुसने नहीं देंगे। आज हमारे साथ ऐसे ऐसे युवा, ये देखो प्रधान है, दिखाओ वो कैमरा के, ये प्रधान है।
जी, दिखाओ भाई।
आने वाले समय में एक और ये भी प्रधान है। ये सबके सब बहुजन मूवमेंट के लिए काम कर रहे हैं। और आरएसएस ने जितने भी लोग निकाले, मैं बता देना चाहता हूं आपके चैनल के माध्यम से, और निकालो। जैसे भानु प्रताप चला गया, उदित राज चला गया, एक सीट के लिए वो गिड़गिड़ा रहा था सपा के पास विधानसभा में। आज वो जो विधान-, लोकसभा का चुनाव लड़ रहा है, वो लड़ रहा हो कि बात की बात है, मगर आने वाले समय में जितने लोगों को आरएसएस एंड कंपनी ने निकाला है, उनको चुन चुन कर हम आने वाले समय में पोलिंग बूथ को कंप्लीट कर कर जिस प्रकार ये मनुवादी लोग जो काम करते हैं, ये लोग हमारी फिलोसफी को चुरा के काम कर रहे हैं। हम भगवान बुद्ध के अनुयायी हैं और आने वाले समय में उत्तर प्रदेश से लेकर कन्याकुमारी तक, कश्मीर तक ये युवा जाएगा और भगवान बुद्ध के बताए हुए रास्ते पर चलकर बहुजन समाज पार्टी की सरकार बन रही है। और आने वाले समय में 2027 में मैं यहाँ से बोल रहा हूँ बिजनौर से, मेरी बात को नोट कर लो, एक नहीं तुम हजारों निकाल लो, आने वाले समय में फुल बहुमत की सरकार बनेगी और 2007 में जैसे बनी वैसे ही 27 में बनेगी। और, और जो जून का जो रिजल्ट आएगा चार तारीख को देख लेना, बिना bsp के सरकार नहीं बन सकती। नोट कर लेना।
जी, धन्यवाद सर। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुजन समाज की एक ऐसी किताब, कहीं हम भूल ना जाएं, एक ऐसी ऐतिहासिक किताब है जिसके अंदर आपको ऑडियो वीडियो देखने को मिलना है। ये पहली बहुजन समाज की ऐतिहासिक किताब है जिसके अंदर आप वीडियो भी देख सकते हैं। आप किताब के अंदर कैसे वीडियो देख सकते हैं ये मैं आपको पहले दिखा दूं। आइए तो हम देखते हैं। सबसे पहले आपने करना ये काम है कि किसी भी पेज पर मोबाइल द्वारा आप गूगल पे जाएंगे और गूगल पे जाने के बाद आपको कैमरे का निशान नजर आता है। इस कैमरे पे आप क्लिक करेंगे तो ये क्यू आर कोड को स्कैन कर लेगा। स्कैन करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे ये लिंक आ गया। आप जैसे ही लिंक पर क्लिक करेंगे आपकी वीडियो चालू हो जाएगी, यानी कि आपको एक सटीक जानकारी मिलने वाली है, एक ऑथेंटिक जानकारी मिलने वाली है। बहुजन समाज की पहली ऐतिहासिक किताब है जिसके अंदर आपको तमाम महापुरुषों की जानकारी मिलने वाली है। आप इस किताब में देख पाएंगे तथागत सम्यक बुद्ध, जिनकी पूरी जीवनी आपको मिलने वाली है, महान सम्राट अशोक जिनका जीवनी आपको इसके अंदर पूरी मिलने वाली है, संत कबीर दास, संत शिरोमणि गुरु रविदास, सम्राट मीर भोज जिन्होंने इतिहास रचने का काम किया, गुरु घासीदास बाबा, वीरांगना झलकारी बाई, वीरांगना ऊदा देवी पासी, नागेली वीरांगना की कहानी, एकलव्य जिसका अंगूठा काट लिया था धोखे से, चोखा मेला हरिचंद ठाकुर, ज्ञानदीप छत्रपति शाहूजी महाराज, बिरसा मुंडा, ज्योतिबा फूले, माता सावित्रीबाई फूले, फातिमा शेख, E V Ramaswamy, Swami Achyutanand, Baba Saheb doctor B R Ambedkar, जिनका मूल ग्रंथ आपको इसमें छोटी सी किताब में मिलने वाला है। आप ऑडियो भी देख सकते हैं, वीडियो भी देख सकते हैं। माता रमाबाई, मोतिया रावण कंगाली, सरदार ऊधम सिंह, ललई सिंह यादव, दशरथ मांझी, शिवदयाल सिंह चौरसिया, कर्पूरी ठाकुर, भंवरी देवी, मान्यवर काशीराम साहब जिन्होंने इतिहास को दोबारा दोहराने का काम किया था, वीरांगना फूलन देवी, बहन कुमारी मायावती, संकल्प भूमि और पूना पैक्ट। बहुजन समाज का एक मूल ग्रंथ यह आपके पास आ गया है और आप इसको बिल्कुल भी देरी ना करें। तो साथियों, अगर आप ये किताब मंगाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो आप नंबर देख रहे हैं, इस नंबर पर आप हमें अपना ऑर्डर बुक करा सकते हैं। कितनी किताब आपको चाहिए। यदि आप चाहते हैं कि यह किताब पूरे भारतवर्ष में घर घर नजर आए तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, शेयर करें, अपने कमेंट हमारे सुझाव बॉक्स में ज़रूर दें और किताब को अपने घर पे मंगाना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।